अब ही हम मौझूद हैं दिग्घा बडीज पे और आपको बताते चलें कि रेल दिग्घा बडीज दोहरी करन का काम सुरू हो गया है और ऐसे में पाटली पूत्रा जक्सन पे भी जो दो अन्य प्लेटफर्म बनाने की कवायद है वो काफी तेजगती से चल रही है और ऐसे में आपको बताते चले कि पाटली पूत्र से पहलेजा तक 10 किलोमीटर का जो रेल दोहरी करन का काम चल रहा है वो कब तक पूरा हो पाएगा इस पे अधिक जनकारी दे रहे हैं पूरुपमद रेल के मुक्खे जनसंपर का धिकारी रजेस कुमार जान लेते हैं पाटली पुत्रा रेलवे स्टेशन जो है वो पत्ना का एक अती महतरपूर्ण रेलवे स्टेशन है फिलहार यहां तीन प्लैटफॉर्म है अब यहां पे दो एक्स्टा प्लैटफॉर्म बनाये जा रहे हैं एक प्लैटफॉर्म का निर्मान हो रहा है उसी प्लैटफॉर्म इसी वर्ष में बन करके तयार हो जाएगा और आगे पाटली पुत्रा से पहले या तक जो डबल लाइंग का कार है वह भी वर्क इन प्रोग्रस है दिसंबर 2021 तक उसे भी निर्मित कर लेने का लक्ष रखा गया है तो आने वाले दिनों में पाटली पुत्रा एक महत्रपूर् कर लिए ट्रेने यहां से प्रारंभ होंगी और यहां पर अंत्र होंगी तो निश्चित तोर पे सीपी यारों का यह मनना है कि दिसंबर 2021 तक रेल पर्टी दोहरी करन का काम कर लिया जाएगा और ऐसे में पाटली पुत्र पे भी जो अत्रिक्त दो प्लेटफर्म बन रहा है वो अगस्त तक पुरा कर लिया जाएगा ऐसे में आपको बताते चले कि यह दिग्धा ब्रीज रेल दोहरी करन के काम हो जाने से उत्तर भी हार की ओर चलने वाली ट्रेनों की पडिचालन बर जाएगी और ऐसे में यात्रियों की काफी सहुलियत हो जाएगी लेकिन जिस तर से रेलवे परसासन का यादावा है कि दिसंबर 2021 तक पूरा कर लिया जाएगा यह अब देखने वाली बात होगी कि क्या दिसंबर 2021 तक रेल दोहरी करन का काम पूरा हो पाता है या नहीं नीरज कुमार, ETV भारत पटना